हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी पैंट की मोहरी की डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। इसके लिए हमने ये स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई वन एंड हाफ़ इंच की है और यहाँ पर हमें इस तरह से टर्न करके इसके ऊपर सिलाई देंगे। हमें ये स्ट्रिप रेडी करनी है डोरी स्ट्रिप की तरह। यहाँ एक साइड से सिलाई लेके हम इसे राइट साइड में टर्न करेंगे, लगभग आधा इंच जितना गैप छोड़ते हुए। इस तरह से हमने ये सिलाई ली है और इसे कोई भी स्टिक की हेल्प से हम इसे राइट साइड में टर्न करेंगे। इस तरह से यहाँ ये स्ट्रिप बाहर निकलने के बाद हमें इस पर आयरन करनी है। आयरन करके इसे अच्छे से सेट करना है। और यहाँ उसके बाद में हमने ये स्ट्रिप एक और ली है जिसकी चौड़ाई फोर एंड हाफ इंच की है और इसे डबल करके यहाँ हम प्लीट्स बनाएंगे। कुछ हिस्सा छोड़ देंगे और फिर इसके आगे बॉक्स प्लीट्स बनाने हैं। ये प्लीट्स हमें इतनी लेनी है जितनी हमारी पैंट की मोहरी है और दोनों साइड में हम मार्जिन को छोड़ते हुए इसे इस तरह से बॉक्स प्लीट रेडी करेंगे। इस तरह से ये हमारी स्ट्रिप रेडी है और इसके ऊपर हम ये लेस अटैच करेंगे। और ये लेस की सिलाई हमें वैसे लेनी है जो हमने ये प्लीट्स रेडी करने के लिए सिलाई ली है उसी सिलाई के ऊपर हम ये सिलाई लेंगे। इसके बाद में हमने ये पेपर लिया है जिसके दोनों लाइंस ड्रॉ की है वन एंड हाफ इंच का गैप छोड़ के, और ये स्ट्रिप हमें कट करनी है टू एंड हाफ इंच की। जो हमने पहले स्ट्रिप रेडी की है डोरी स्ट्रिप, ये हमें टू एंड हाफ इंच जितनी कट करनी है और जो इस पेपर के बीच में दो लाइन है उनके बीच में हम ये स्टिच करेंगे। तो इन लाइंस के ऊपर ऊपर हमारी ये सिलाई आएगी और इस तरह से स्ट्रिप को हम सेट करेंगे थोड़ा थोड़ा गैप रखते हुए।
एक साइड में ये सारी स्ट्रिप अटैच होने के बाद हमें दूसरी साइड में सिलाई लेनी है। तो हम दूसरी साइड की जो लाइन ड्रॉ की है, उसके ऊपर ऊपर हम ये सिलाई लेंगे और इन स्ट्रिप को इक्वल करते हुए सिलाई लेंगे। यहाँ हम इसका मार्जिन थोड़ा कट कर देंगे। इक्वल मार्जिन रखना है दोनों साइड में और एक्स्ट्रा जो हिस्सा है उसे हम कट कर देंगे। अभी इस स्ट्रिप को हम यहाँ पैंट की मोहरी के ऊपर इस तरह से प्लेस करेंगे। ये पॉइंट पैंट की मोहरी का राइट साइड वाला हिस्सा है। यहाँ पर इस हिस्से को इसे डबल फोल्ड करके इसके ऊपर प्लेस करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लेंगे। ये सिलाई हमारी जो पेपर के ऊपर सिलाई आई है, उसी के ऊपर ऊपर सिलाई आएगी। फिर हम ये टॉप की स्टिच देंगे इस तरह से पलट के और यहाँ पर जो मार्जिन है वो पैंट की ओर रहेगा। अभी हमें ये जो स्ट्रिप रेडी की थी बॉक्स प्लेट की, वो भी यहाँ पर इस तरह से प्लेस करनी है। ये देखिए, ये रॉन्ग, ये राइट साइड की है, इसे इस तरह से हम प्लेस करेंगे। ये ऊपर की जो सिलाई है हमारी और नीचे जो पेपर की सिलाई है, वो दोनों एक दूसरे से मैच करते हुए रखेंगे। और जो सिलाई हमने ली है लेस को अटैच करने और प्लीट्स को स्टिच करने के लिए, उसी सिलाई के ऊपर हमें ये सिलाई लेनी है। इसके बाद में अभी इसके ऊपर हम एक टॉप की स्टिच देंगे। इसका जो मार्जिन है वो नीचे की ओर हमारी प्लेट्स की ओर रहेगा और जो लेस है वो ऊपर सीधी सीधी ही रहेगी, क्योंकि ये लेस हमारी छोटी सी है और ये कड़क भी है। इसे हमें टर्न करके नीचे की ओर नहीं लेना है, ऊपर ही रखेंगे। यहाँ पर इसके जो छोटे छोटे फ्लावर हैं तो वो ऊपर की ओर अच्छा लुक देंगे।
और उसके बाद में यहाँ जो पेपर है वो हम रॉन्ग साइड में जाते इस पेपर को हटा देंगे। तो हमारी ये डिज़ाइन बन के रेडी है। ये बहुत आसान और बहुत सुंदर सी डिज़ाइन आप बहुत इजीली बना सकते हैं। इस तरह से हमारी ये डिज़ाइन बन के रेडी है और फिटिंग के स्टिच के बाद भी इसका लुक बहुत अच्छा आता है इस तरह से। Thank you so much for watching.